Hello guys, welcome back to Vishesh classes. So जो हमारी सीरीज चल रही है that is operating system, process management and CPU scheduling. तो इससे पहले मैं आपको प्रोसेस स्टेट करवा चुकी हूँ, preemptive and non preemptive scheduling हम डिस्कस कर चुके हैं, First come first serve और important terms related to CPU scheduling हम डिस्कस कर चुके हैं और First come first serve भी डिस्कस कर चुके हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि जो मेन डिसएडवांटेज है वो First come first serve का वो क्या है, कॉन्वे इफेक्ट, जो आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आपने अगर उन अभी तक उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो आप उन वीडियोज़ को जाके देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और मैं आई कार्ड में भी वो प्ले दे दूँगी, तो आप वहाँ से उसको डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं कि कॉन्वे इफेक्ट क्या होता है FCFS में। देखो, हमें पता है कि जो First come first serve है वो एक क्या है, Non preemptive scheduling algorithm है। और Non preemptive हमने देखा था कि क्या होती है कि वो प्रोसेसेस जिसमें से हम उसको छीन नहीं सकते, मतलब अगर एक बार एक प्रोसेस को कोई सीपीयू एलोकेट कर दिया मतलब तो, तो दूसरी प्रोसेस को तभी मिलेगा जब वो सीपीयू पहले वाली को फिनिश कर लेगा, मतलब फर्स्ट प्रोसेस को वो सीपीयू को फ्री कर देगी। ठीक है, तो इसी कंडीशन की वजह से जो FCFS है उसको क्या फेस करना पड़ता है, कॉन्वे इफेक्ट ऑब्वियसली, और ये स्लो डाउन तो करता ही है सिस्टम को। देखो अगर हम एग्जाम्पल देखें कि सपोज कि आपके पास क्या है कि एक कोई आपके पास ऐसे है, ठीक है, और आपके पास जो शुरू में ही प्रोसेस है वो क्या आ गई FCFS, मतलब जिसका burst time कितना था हंड्रेड, तो अब और बाकी था कि सिर्फ दो और एक, मतलब ये इनका burst time था प्रोसेस का। तो अब अब देखो कि सिर्फ दो और एक सेकंड को उनको एग्जीक्यूट होने के लिए उनको कितना वेट करना पड़ेगा, हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए। मतलब कि ये अगर हम cpu scheduling की टर्म में देखें तो बहुत बड़ी टर्म हो जाती है। ठीक है, तो मतलब कि कई बार ये क्या हो जाती है कि जो short term short time burst time duration वाली हैं वो किस में चली जाती हैं, स्टारवेशन की कंडीशन में चली जाती हैं। ठीक है, तो मतलब कॉन्वे इफेक्ट ऑब्वियसली क्या कर देता है, स्लो डाउन कर देता है सिस्टम को, जो कि बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है First come first serve का। हालांकि आगे और भी एल्गोरिथम्स हैं जो इसको ओवरकम करने के लिए यूज़ हुई हैं, जो शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स हम आगे पढ़ेंगे, पर हम एक बार एग्जांपल देख लेते हैं कि कॉन्वे इफेक्ट वर्क कैसे कर रहा है। ठीक है, देखो आपके पास क्या थी प्रोसेस थी, उनका arrival time और burst time आपको दिया हुआ है zero one one twenty two और वन। ठीक है, तो जो प्रोसेस पी वन आई, तो ठीक है, जब अगर जब हम इसका गैंट चार्ट बनाते हैं, जो हम हमें पता है कि हम पहले किससे शुरू करते हैं, गैंट चार्ट से शुरू करते हैं, तो ज़ीरो पे थे, तो जो पी वन पे आई जीरो पे, तो उसने कितना टाइम लिया, burst time. और हमें पता है कि अगर उसने एक बार एलोकेट कर दिया, क्योंकि Non preemptive है, तो वो जब तक पूरा एलोकेट नहीं, एग्जीक्यूट नहीं हो जाती, उसको उससे कोई ले नहीं सकता। तो पी वन यहाँ पर कितना टाइम लेगी, ट्वेंटी। ठीक है, अब उसके बाद आई पी टू, पी टू के पास कितना है burst time टू, मतलब वन पे अगर आपके पास अब आपके क्यू में कौन सी आ चुकी होगी, पी टू और पी थ्री, पर अब दोनों वन पे आई हैं, पर ऑर्डर क्या है आने का पहले पी टू का, तो हम क्या करेंगे पहले पी टू को एलोकेट कर देंगे, that is twenty. P two को एलोकेट करने के बाद वो क्या आ जाएगा ट्वेंटी टू, और पी थ्री को जब हम एलोकेट एलोकेट करेंगे तो वो क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम देखें तो हमारे पास गैंट चार्ट ये बनेगा कि पी वन ट्वेंटी ले रहा है और ट्वेंटी टू, और अब आप देखो कि सिर्फ उसको दो सेकंड और एक सेकंड एग्जीक्यूट होने के लिए उसको कितना वेट करना पड़ा। ठीक है, अब जब हम एवरेज waiting time निकालेंगे तो ऑब्वियसली इसमें जो एवरेज waiting time है वो भी ज़्यादा आएगा ही। देखो हमारे पास ये प्रोसेस थी, arrival time और ये burst time. अगर हम completion time देखें तो completion time हमारे पास क्या है, पी वन का क्या है ट्वेंटी पी वन का यहाँ पे क्या है twenty to twenty, twenty two, twenty two, twenty three and twenty three P three का, ठीक है। अब हम निकालते हैं turnaround time, जो कैसे निकलता है, completion time minus arrival time. तो twenty minus zero twenty, twenty two minus one twenty one, twenty three minus one twenty two. और जो waiting time है वो क्या है, um, turnaround time minus burst time. तो twenty minus twenty zero, twenty one minus two nineteen और twenty two minus one that is twenty one, ठीक है। उसके बाद जब हम इसका एवरेज waiting time निकालेंगे, zero plus nineteen plus twenty one divide by three, कितनी प्रोसेसेस थी, थ्री, तो वो क्या निकलेगा, forty divide by three that is thirteen point three three millisecond. तो ये क्या, अब आप देखो कि इसका एवरेज waiting time तो बढ़ा ही है साथ में, और ऑब्वियसली कोई कई बार क्या हो जाती है, ये तो अभी हमने सिर्फ तीन प्रोसेसेस में काम किया, अगर बहुत सारी प्रोसेस होंगी और अगर शुरू में ही लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन वाली अगर आती रही तो जो छोटी वाली प्रोसेसेस हैं वो स्टारवेशन की कंडीशन में चली जाएंगी, ठीक है। तो इससे बहुत बड़ा लॉस भी है और ये डिसएडवांटेज भी है क्योंकि ये सिस्टम को क्या कर देता है, बहुत स्लो डाउन कर देता है। तो अगर हम देखें तो कॉनवे इफेक्ट क्या था कि क्योंकि ये Non preemptive है तो आपके पास अगर, अ, एक प्रोसेस एलोकेट हो जाती थी दूसरी प्रोसेस तभी मिलती थी जब वो पहले वाली कंडीशन, पहले वाली प्रोसेस ने फिनिश कर लिया हो। तो इसी कंडीशन की वजह से उसको कॉनवे इफेक्ट फेस करना पड़ा। कॉनवे इफेक्ट में क्या होता है कि जो प्रोसेस पहले वाली है लॉन्ग टर्म वो ज़्यादा टाइम ले लेती हैं, अगर वो शुरू में आ जाती हैं तो वो, वो जो सिस्टम है वो किस में चला जाता है, कॉनवे, कॉनवे, ठीक है। तो, अम, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, मतलब ये फर्स्ट FCFS का डिसएडवांटेज था, तो if you like this video तो please do share with your friends and family, and if you have not subscribe my channel, आप, आपको यहाँ पे एक सर्कल दिख रहा होगा तो आप उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो VisheshClasses का लोगो है। तो हम मिलेंगे अभी, अभी और नेक्स्ट वीडियो में और cpu scheduling algorithm के साथ। और अगर आप ugc NET की तैयारी कर रहे हैं तो पेपर वन पे भी मैंने बहुत सारी वीडियोज़ डाली हुई हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। Thank you so much. Stay, stay at home, stay safe. Thank you.